बच्पन भी के आजब शय है बच्पन में जब भी किसी शरारत पर फैंटी लगती तो साथ ये पाबंदी भी होती कि रूना नहीं आवाज न निकले और ये उस मार से कहीं बढ़कर तकलीव दे हुकम होता जवान हुए तो पाबंदीयों की नौईयत भी बदल गई शाम के वक्त कहसे निकल ले पर पाबंदी नजर उठा कर देखने पर पाबंदी खैर ये पाबंदीयां तो हमारा कुछ न बिगाड़ सकी क्यूंकि हम शाम की बज़ाए रात को घर से निकल जाते थे और देखने की चीजें हम नीची नजरों से देख लिया करते थे अखबार पढ़ना शुरू किया तो पाबंदीयों का मफहूम अपने वसी तर्मानों में हमारे सामने आया आई एम एफ की पाबंदीया वर्ड बेंक की पाबंदीया और सबसे बढ़कर अपने जिगरी यार अमरीका की पाबंदीया जो आए दिन उनकी मर्जियों से लगती और उठती रहती है मुझे और मेरे जैसों को अगरचे उन पाबंदीयों से कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन फिर भी घुसे और सोग की कैफियत कई दिनों तक पीछा नहीं छोड़ती थी कहते हैं पाकिस्तान में पैदा होने वाला हर बच्चा सत्तर हजार के मक्रूस है एक दूर अंदेश बज़र्ग ने इसके सिर्फ यही हल तजवीज किया है कि यहां ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा किये जाएं जब कि हकोमत दो से ज्यादा बच्चें पर पबंदी लगाने का सोच रही है अब गर्वशन जो कांट्रैक्ट पर खवतीन लेक्चरर भरती कर रही है उन पर पाबंदी आयद की है कि वो पांच साल में सिर्फ दो बार में ट्रिनिटी लीव ले सकती है सोचने की बात यह है कि वो डिलिवरी की हालत में लेक्चर क्या खाग दिलेवर करेंगी जब कि मुस्तकिल खवतीन लेक्चरर पर यह पाबंदी भी आयद नहीं करती बलकि वो तो हर साल इसका फाइदा उठाती हैं और बाज तो अफसरान गिये कहने में आर महसूस नहीं करती कि हम ये चुट्टी क्यों न लें कि हमारे खावन धेज रहे हैं कुछ पबंदिया ऐसी हैं कि जो अंदरूने मुल्क में आईद की जाती हैं जैसे शादी के खाने पर पबंदी, मोटरसाइकल की डवल सबारी पर पबंदी मोटसाइकल की डवल सबारी पर पबंदी तो मेरे समझ में आज तक नहीं आ सकी लेकिन कुछ गरीब अंदेश लोगों का खयाल है कि ये पबंदी पुलीस वालों के बजट को तक्वीयत बखशने के लिए लगाई जाती है ताके वो हकूमत से तनखाब बढ़ाने का मतालबा ना करें पाकिस्तानी पुलीस वाले वैसे इस लिहाज से बहुत अच्छे हैं कि जो कुछ भी दें वो रख लेते हैं हमारे एक दोस्त बता रहे थे कि एद के दिन उन्हें मस्जिद में रश की वज़े से जगह नहीं मिल रही थी लोगों की जान और माल पर नज़र रखने के लिए मस्जिद के बाहर एक पुलीस वाला तायूनात था अगर्चे हमारी पुलीस लोगों की जान पर कम और माल पर ज़्यादा नज़र रखती है उसने उन्हें कहा कि आप मुझे 10 रुपे का नोट दें मैं आपको अगली सफों में खड़ा करतेता हूँ यहां जिस कानून की पबंदी के लिए साइन बोर्ड जिस महकमे के लगे हूँ सबसे ज़्यादा उसकी हुक्म उदूली या कानून शिक्नी वहां की जाती है जैसे जिस जगा लिका हो नो पारकिंग वहां पर लोग जरूर गाड़ियां खड़ी करते हैं मुझे एक दफ़ा सेंटरल जेल में अमतिहान लेने का मौका मिला वहां जेल में जगा जगा चानून की पबंदी के बोर्ड लगे हुए थे इमतिहान शुरू हुआ पहले दिन आठ दस सजाए मौत के गैदी पर्चा देने के लिए इमतिहानी मरकेज में लाए गए वहां इमतिहानी सेंटर में दो पुलीस वालों की ड्यूटी भी लगाई गई थी और वो बड़ी सुराथ से अपनी ड्यूटी सरांजाम दे रहे थे यानि वो मुझरिमों को बाहर से बोटियां लाकर दे रहे थे और उनको नकल करवाने में मशगूल थे मैंने उन्हें रोकना चाहा तो उन्होंने कहा सर जी यहां ऐसे ही इमतिहान होता है आप टेंशन न लें कानून के होते हुए कोई नहीं आएगा मैंने कैदियों से कहा ये नकल करना बंद कर दें वरना मैं आपके खिलाफ यू एमसी बना दूँगा उन कैदियों के चेहरे पर किसी किस्म का खौफ और डरना था वो सारे गैदी मेरी इस बात पर हांस हच कर लोट पोट हो रहे थे और कह रहे थे किसर हम तो पहले ही अंदर है आप इस से आगे हमें कहां विजवाएंगे मुझे वहां ऐसे महसूस हुआ यहां इमतिहान इंकम बखतों का नहीं बलके मेरा हो रहा है और वो मुझे से ज़्यदा कानूनी तोर पर हर किस्म के पर्चे से आगाहते उन सब को दफाद जबानी आती मैंने कहा आप तो अंदर हैं लेकिन मुझे लगता है मुझे भी अंदर कराओगे बहराल उन्होंने कानून की निगानी में काम जारी रखा मैंने जेल सुप्रेटेंटन्ट से कहा यहां बहुत खतरनाक मुझेम अम्तिहान दे रहे हैं आप यहां मजीद पुलीस के आदमी तायूनात करें उसने तीन और पुलीस के आदमी भेज़ दिये उनके आने से यह फ़र्ट पड़ा के पहले दो पुलीस वाले मुझेमों को नकल करवा रहे थे बाद में पांच पुलीस वाले उनको नकल करवाने लगे फिर मैंने मजीद पुलीस को बुलाना मुनासिब न समझा क्योंके वहाँ पहले ही मुकमल गानून की बाला दिस्ती गायम दी वहाँ मुझे किशी ने बताया कि जेल का इमतिहानी सिंटर बनवाने के लिए लोग पुलीस से मिलकर चोटे मोटे जर्म की पादाश में महीने दो महीने के लिए जेल आ जाते हैं और यहां इमतिहान देते हैं बाद में फिर जमानत करवा लेते हैं और बरी हो जाते हैं एक पुलीस वाले का बेटा पास नहीं हो रहा था उसने बिलाकर अपने बेटे को किसी मामूली जर्म में जेल बिजवाया और साबित किया के गानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं वहां पर उसके बेटे ने इमतिहान दिया और तब जाके वो पास हुआ वहां गैदियों ने ये भी इनकिशाफ किया कि जो शाय आपको बाहर से नहीं मिलती वो जेल में बाशानी दिस्तियाब हो जाती है इसलिए हमारी जेलों में छोटे मुटे मुझरिम बड़े बन कर निकलते हैं जिस तरह हमारे मुझरे में जो शख्स जितना बड़ा कानून शिक्न है वो उतना ही ज्यादा मुझरिम है वो उतना ही ज्यादा मुझरिम है और वहां पर बेचारे छोटे मुझरिम मुझ चुपाते फिरते हैं। इस मुल्क में अगर कोई काम मुसलसल हो रहा है तो वो करॉप्शन है। हम 60-65 साल से इस मुल्क को बेच रहे हैं और अब तो ये नोबत आ गई है कि दश्ट तो दश्ट दरियाबी न छोड़े हमने। यहां यह सब कुछ देखकर महसूस होता है कि करॉप्शन पर कोई पबंद्याइद नहीं है। लेने वाले तो यहां हिंदूों से भी फितराना वसूल कर लेते हैं। इस मुल्क की मिशाल उस शक्स किसी है जो एक जगह पर बेसुद बड़ा हुआ था। उस शक्स को बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी मक्या नोच रही थी। उस शक्स के करीब से एक आदमी गुजरा उस ने उस शक्स पर तर्स खाया। उस आदमी ने उस पर बैटी हुई मक्यों को उड़ा दिया। उस शक्स को उस आदमी पर बहुत खुशा आया। उस ने कहा तुमने मेरे साथ ये बहुत बड़ा जल्म किया है। उस आदमी ने जवाब दिया कि मैंने तो तुम्हे नोचती हुई मक्हियों से बचाने के लिए उनको उड़ा दिया है तुम इसे जल्म कैसे कहते हो उस सखस ने कहा कि इन मक्हियों ने मुझे जितना खाना तक खा लिया अब ये खाकर निस्बतना आराम से बैठी थी अब तुम ने उसे उड़ा दिया अब इनकी जगा नई मक्हियां आएंगी और वो मुझे शुरू से फिर नोचेंगी बास लोग जब तक अपने बास की चापलूसी न कर लें उस वक्त तक उनके दिल का बोज हलका नहीं होता ऐसे लोग अक्सर अपने बास के पास बैठे रहते हैं हाला कि अगर इतनी खिदमत वो अपने माबाप की करते तो यकीन अंगे लोग जननती होते ऐसे ही कुछ प्रोफेसर्स जो कॉलेज में हर वक्त प्रिंसिपल के पास बैठे रहते थे वो कॉलेज बड़ी सड़क के किनारे वाके था उन चापलूस प्रोफेसर साहिबान ने अपने नमबर टांगने के लिए प्रिंसिपल से कहा कि जनाब हमारे कॉलेज की दिवार के साथ बैठ कर लोग यहां पेशाब करते हैं लहाज आउन पर पाबंदी लगने चाहिए प्रिंसिपल ने उसी वक्त ये नोटिस निकाला कि खाली पिरियड में प्रोफेसर इस दिवार के पास बैठेंगे और निकरानी करेंगे कि कोई यहां दिवार के साथ पिशाब न कर जाए यूं जो लोग अपने तहीं समझते थे कि यह हमारा इतना ही आजाद मुल्क है जितना दूस्रों का यह समझ कर फखरिया अंदाज में कॉलेज की दिवार के साथ पिशाब करते थे उन पर तो पबंदी लगी ही लगी लेकिन साथ ही में प्रोफेसर साहिबान को भी इस दिवार की निगरानी सूमती गई बहराल बाज लोग तो कानून की पबंदी इस हद तक करते हैं कि कानून भी शर्मिंदा सा हो जाता है जैसे एक सर्दार जी को दाउती कार्ड मिला कि आपको पार्टी में लाल टाई पहन कराना है लहाज़ सर्दार जी इस चानून की मुकमल पाबंदी करते हुए पार्टी में पहुँछे तो देखा कि लोगों ने पैंशर भी पहनी हुई है सरदार जी ने शोचा के लोगों ने यहां कानून की धज्जियां उड़ाई हुई हैं सिर्फ वही अकेले हैं जिसने मिन्नो अन उस कानून की पावंदी की है हमारे अवाम को हर किस्म की पावंदी गवारा है सिवाए वक्त की पावंदी की ये वक्त को भी सरकारी खजाने समझ कर जाय करते हैं इम्तिहान के दिनों में युनिवरिसिटी की कैंटीन पर बैठे कुछ दोस्त गपशप लगा रहे थे इस दोरान हमारा एक दोस्त आया वो सभी दोस्तों पर बहुत बरहम हुआ और मौशूफ ने वज़ा ये बयान की के जनाब आप अकेले-केले वक्त जाय कर रहे हैं मुझे क्यों नहीं शरीक किया जबसे सद्र बुश को जूता मारा गया है हमारे सरवराहान भी जूता गर्दी से इस قदर खाइफ है कि उन्होंने पाबंदी लगा दी है कि खबरदार प्रेस कानफरेंस में जूते पहन कर आना मना है हत्ता कि खुद सद्र साब भी नालैन बगलैन तश्रीफ लाते हैं जब हुकमरानों को तख्त की बजाए तख्ता नजर आने लगता है तो ये स्रफएद एड़ियां दिखाकर और सर पर पाउं रखके भाग जाते हैं ये जाफराने कौम परदेस में गुल्चुडे उड़ाते हैं और देस में बेचारे अवाम पाबंदियों के शिकंजे में शिसकते और बिल बिलाते रहते हैं हकूमत हर शेय पर पाबंदी लगा रही है और हर सहूलत पर बिल भेज देती है मुझे ख़़ज़ा है कि कल कला एक नया हुक नामा सादर नहो खबरदार हसना मना है फी मुश्कुराहट सो रुपे वसूल किये जाएंगे जो छुपकर या जेरे मूँच मुफथ हसा हुआ पकड़ा गया तो उसे सरेयाम जूते मारे जाएंगे मगर इसका क्या किया जाए कि हमारे अवाम भी इतने जिन्ददिल है कि ये हुकूमत से सिर्फ एक ही दरखास्त करेंगे कि हुकूमत बराहे मेरबानी टेक्स हुसूल करने वाले और जूता मारने वालों की अफराद की तादाद में फोरन इजाफा करें शुक्रिया